हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. आज मैं BA Sem-6 के सब्जेक्ट को Dse 3 and 4 के लिए Open Door policy लेकर उपस्थित हुआ हूँ। तो चलिए बिना समय गवाए हम इस विषय को प्रारंभ करते हैं। अमेरिका की खुले द्वार की नीति। विभिन्न देशों के चीन पर बढ़ते प्रभाव को देखकर अमेरिका का ध्यान चीन की ओर जाना स्वाभाविक था, लेकिन अमेरिका की नीति इन राज्यों से भिन्न थी। प्रारंभ में 19वीं सदी के मध्य तक औद्योगिक विकास में पिछड़ा रहने के कारण अमेरिका साम्राज्यवाद के विकास कार्य में मंथर गति से अग्रसर हो रहा था। फिर भी विश्व राजनीति की इस गतिविधि का अध्ययन वह बड़े ध्यान से कर रहा था। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में अमेरिका ने भी अपना औद्योगिक विकास किया और अब वह साम्राज्य विस्तार की बातें सोचने लगा। यहाँ के उद्योगपतियों ने अब उपनिवेश निर्माण कार्य करना प्रारंभ किया। इसलिए अठारह ईस्वी में स्पेन के उपनिवेशों को अपने अधिकार में करने के लिए अमेरिका ने स्पेन से युद्ध किया और गुआम तथा फिलीपींस पर अधिकार कर लिया। अब चीन की ओर इसका ध्यान गया। इसके लिए वह खुले द्वार की नीति अपनाना चाहता था। चीन की ओर वह पहले ही ध्यान देता, पर स्पेन के साथ युद्ध में फंसे रहने के कारण वह तत्काल वह इस ओर से उदास रहा। चीन अमेरिका से दूर भी था, इसलिए भी उसने चीन की ओर ध्यान नहीं दिया। जब स्पेन को उसने युद्ध में परास्त किया, तब प्रशांत महासागर में अमेरिका की शक्ति बढ़ गई। यही कारण है कि अब चीन की ओर अमेरिका ने भी ध्यान दिया। जैसा कि कहा जा चुका है कि चीन के प्रति अमेरिका ने खुले द्वार की नीति अपनाई। ऐसी नीति अपनाने का अर्थ नहीं था कि अमेरिका चीन पर आक्रमण करने के विरुद्ध था। सच तो यह था कि पाश्चात्य देशों के साथ वह भी चीन की लूट में भाग लेना चाहता था। यही कारण था कि उसने चीन में पाश्चात्य देशों के प्रभाव क्षेत्रों के विरुद्ध आवाज नहीं उठाई और न साम्राज्य के विकास के खिलाफ ही कुछ कहा, बल्कि उसने समान अवसर की बात कही, मिलजुल कर समान रूप से प्रभाव कायम करने की चर्चा चलाई। वह भी अन्य राज्यों की ही तरह अपना हिस्सा चीन में लेना चाहता था। इस तरह की अभिव्यक्ति उसने एक बार की भी थी। खुले द्वार की नीति का वस्तुतः यही अर्थ है। इस नीति को ध्यान में रखते हुए अमेरिका के सेक्रेटरी हे ने 1899 ईस्वी में एक घोषणा निकाली।
और इसकी एक प्रति ब्रिटेन, फ्रांस, रूस, इटली और जापान की सरकारों को भेज दिया। इन राज्यों का ध्यान इस घोषणा की ओर आकर्षित करते हुए अमेरिकन सरकार ने निम्नलिखित बातें कही। वह संयुक्त तथा स्थायी अंतर्राष्ट्रीय स्वार्थ का प्रश्न है कि चीन नदी के किनारे के बंदरगाह सभी देशों के आर्थिक कार्य तथा व्यापार के लिए बिना किसी भेदभाव के खुले रहेंगे। इस घोषणा में निम्नलिखित बातें स्पष्ट की गई। पहला, चीन के बंदरगाहों में व्यापार करने तथा उसे विभिन्न देशों के आने जाने के लिए तब तक अधिकार है जब उन अधिकारों का उल्लंघन ये राज्य भविष्य में नहीं करेंगे, चाहे वे बंदरगाह एक राज्य के अधीन हो या उन पर सभी राज्यों का सामूहिक अधिकार हो। दूसरा, चीन के साथ समझौता करके चीन की आयात निर्यात संबंधी चीज़ों पर कर के जिन दरों को विदेशी राज्यों ने निश्चित किया है, उन दरों का कायम रखा जाए और इसका उल्लंघन नहीं किया जाए। यदि किसी विशेष राज्य का किसी विशेष बंदरगाह पर अकेला भी अधिकार है तो वह राज्य भी करों की दर में एकरूपता की नीति का पालन करे। अगर किसी अन्य राज्य के जहाज़ राज्य के अधिकृत बंदरगाह में आना जाना चाहते हैं तो वह राज्य आने वाले जहाज़ पर किसी भी प्रकार का नियंत्रण या रोक टोक नहीं लगाए। और किसी राज्य के प्रभाव क्षेत्र के अंतर्गत बंदरगाह में जब दूसरे राज्य के जलपोत आवे तो उनसे बंदरगाह का खर्च उतना ही वसूल किया जाए जितना वह राज्य खुद देता है। दूसरे शब्द में वह अपने से खर्च नहीं ले। अपनी इस घोषणा को व्यक्त करते करके अमेरिका यह चाहता था कि जापान के साथ चीन के युद्ध के बाद विदेशियों के, विदेशियों ने चीन में जिन प्रभावों को कायम करना प्रारंभ किया, उन्हें वह कम करे और उनकी साम्राज्यवादी प्रवृत्ति पर नियंत्रण कायम करे, जिससे वे राज्य चीन को अधिक नहीं लूट सके। ऐसा हो कि चीन की निर्बलता से फ़ायदा उठाकर वे राज्य करों की दरों में वृद्धि कर दें और समस्त शक्ति को लगाकर उसका आर्थिक शोषण करे। अमेरिका की इस नीति का पहला समर्थन ब्रिटेन ने किया। यह सही है कि अन्य राज्यों की तुलना में ब्रिटेन की ही चीन में विशेष हित था। फिर भी ब्रिटेन यह चाहता था कि चीन के बंदरगाह सभी राज्यों के समान व्यापार हेतु खोल दिए जाए और खुले द्वार की नीति को अपनाकर सभी राज्य एक दूसरे के हित को ध्यान में रखकर चीन के साथ व्यापार करें। इसलिए ब्रिटेन ने अमेरिका की नीति का समर्थन किया, क्योंकि चीन में उसका व्यापार अन्य राज्यों की तुलना में अधिक चलता था।
अगर अन्य देश ब्रिटेन के जहाज़ों को अपने प्रभाव क्षेत्र वाले बंदरगाहों में नहीं आने देते तो इससे उसकी अत्यधिक आर्थिक क्षति हो सकती थी। अतः अमेरिका तथा ब्रिटेन ने इस खुले द्वार की नीति को अपनाया। अन्य राज्य अब लाचार होने लगे। फलतः इनका विकास अब चीन में रुक गया, क्योंकि वे दो सबल राज्यों की सम्मिलित नीति का उल्लंघन नहीं कर सकते। इस तरह हम देखते हैं कि जापान से युद्ध में परास्त होकर चीन को अपना दुर्दिन देखने पड़े। यह सही है कि अमेरिका की नीति के घोषित होते ही विदेशी राज्य अपना प्रभाव कायम करना बंद कर दिए। फिर भी चीन के अनेक हिस्सों को काटकर चीन के प्रभुत्व से बाहर कर दिया गया। चीन के अनेक प्रांतों को विदेशियों ने काट छाट लिया। विदेशियों ने चीन की खानों में खुदाई करना प्रारंभ किया। यहाँ रेल मार्ग बनाए जाने लगे। इससे चीन की शासन प्रतिष्ठा को गहरा धक्का लगा। इन विदेशी, विदेशियों की नीति भी विचित्र थी। वे ना तो चीन का पूर्ण रूपेण बंटवारा ही कर पाते थे और न मंचू सरकार को ही नष्ट कर रहे थे। सच तो यह था कि इस मरणासन मंचू सम्राट को जीवित रखकर वे चीन में अपने अपने स्वार्थों की पूर्ति करना चाहते थे। उनके हृदय में अभी भी स्वार्थ पूर्ति की भावना थी, लेकिन अमेरिका ने पतनोन्मुख चीन को संभालने के लिए अपने खुले द्वार की नीति की घोषणा करके एक अवसर दे दिया। चीनी बंटवा, तरबूज का बंटवारा रुक गया। इस प्रकार हमने देखा खुले द्वार की नीति यानी Open Door policy, जिसका समर्थन जो है सबसे पहले इस, इसका ये जो नीति थी इसको सबसे पहले अमेरिका ने उठाया और इस नीति को आगे चलकर ब्रिटेन का भी समर्थन मिला और इसे ही इतिहास में Open Door policy यानी खुले द्वार की नीति के नाम से जाना जाता है। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं, धन्यवाद।